हेलो एवरिवन, आपको कि आप सथी सेफ हुंगे, स्वस्थ हुंगे और अपने घरों में हुंगे तो आज मैं आपको कुछ सेमी क्लासिकल डान स्टेप्स बगाने जा रहे हूँ तो आइए सीखते हैं सबसे पहले आपको इस पोजिशन में खड़ा होना है आपको अपनी दोनों हील्स को मिलाना है और दोनों फीट्स के बीच में ग्याप होगा ठीक है? अदर आपको इस पोजिशन में नमस्ते करते हुए हाथों से इस तरह से बैटना है ओके एक बार फिर से बताते हुँ बैठे हुए आपके पेरो के पोजिशन इस तरह होगी ठीके आपको अपनी जो हील से उठाना है और पूरी बॉडी का जो बैलेंस आपके पंजो कर रहेगा तो एक बार फिर से करके बताते हुए स्टार्ट तो आपको स्टेटेछ एंन का बैठेरेंस पोजिशन नमस्ते की लिया है यह था आपका step 1 आप बात करते है step 2 की step 2 पे भी आपनी hands के position जो है वो नमस्ते के लिए है तो आपको इस तरह से करणा है one two three four आपको round करते हुए सामने से अपने shoulder के बास लानी है दोनों hands को okay let's same opposite direction में round करते हुए आप पर left shoulder के पास लानी है फिर से बता रहते हूं one two three four five six seven eight okay अब बात करते हैं legs की आपके legs की position होगी one आपके जो heels है वो जमीन में रही कर आपके जो feet है वो उपर रहेंगे again दूसरे legs से same आपका जो leg का step है same रहेंगे दोनों legs से again आपको हुथा तो पहले left leg से start करेंगे like one two पे दोनों legs join हो जाएंगे three four पे फिर join हो जाएंगे so one two three four one two three four तो hands and legs दोनों को एक साथ try करते है like one two three four one two three four okay आप बात करते step three okay तो step three आपको कुछ इस तरह से करने legs को left leg उठाएंगे right leg के पीछे then right leg and again left leg one two three and four आपको sideways walk करने है one two three four same आपको बाकर सकते position पे जाना है इस बार right leg से शुरू करें to it one two three four इस बार फिर से में one two three four आप बात करते है hands की hands का आपका step होगा leg आपको flower बगाना है नीचे से cross की position में one two three four and then again one two three four आपका thumb middle finger आपकी next finger आपको तुछ करने इस position में आपको ऐसे रखने okay फिर से one two three four one two three four अब hands and legs को दोनों को एक साथ करते हैं one two three four one two three four okay तो आईए अब हम music पे try जाते हैं I hope कि आप सभी को step समझ में आगे होंगे तो डेली प्राप्टिस कीजए और घर पे रहे सुरक्षित रहे and don't forget to like, share and subscribe Art Ankh India NGO Channel Thank you कुं कुं और कुं